Hello everyone, welcome to my another video. कैसे हो आप सब? I hope कि आप सभी अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, चैप्टर्स को आगे बढ़ाते हुए आज मैं आप लोग को पढ़ाने वाली हूँ यूनिट थ्री का थर्ड टॉपिक। टॉपिक का नाम है contribution Indian artist in national freedom struggle. ये टॉपिक मैं बताने वाली हूँ। इस टॉपिक बताने के बाद जो आपका थर्ड यूनिट है वो पूरी तरह कंप्लीट हो जाएगा। और बता दूं कि इसके प्रीवियस वीडियो मैंने फर्स्ट यूनिट, सेकेंड यूनिट और थर्ड यूनिट का फर्स्ट एंड सेकेंड टॉपिक पढ़ा दिया है और आज मैं आपको थर्ड टॉपिक पढ़ाने वाली हूँ, ठीक है। और इसके बाद मैं पढ़ाऊंगी आपको फोर्थ यूनिट। तो अब तक जिस किसी ने भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट कर लीजिए, बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए, साथ ही इंस्टा पे फॉलो कर लीजिए। इंस्टा की आईडी मेरी हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऐड है और अब तक मैंने जो भी पढ़ाया है उन सभी की वीडियोस मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल के रखी है, आप PDF डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। और साथ ही मैंने एक अलग से प्लेलिस्ट भी क्रिएट कर दिया है CUET BFA course, BFA syllabus बोल के, तो वहाँ पे आपको प्लेलिस्ट में भी ईजिली सारे वीडियोस मिल जाएंगे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। लेकिन आज का टॉपिक स्टार्ट करने से पहले मैं थोड़ा सा इसके बारे में बता दूं कि ये जो टॉपिक है कि जो इंडियन मतलब भारत के जो लोग हैं उन्होंने क्या स्ट्रगल किया, क्या कंट्रीब्यूशन दिया फ्रीडम को लेके, आज़ादी को लेके, ठीक है। स्ट्रगल जो भी है उनका रहा है, उनके बारे में पढ़ना है। सबसे पहले बता दूं कि भारत पे सबसे पहले ब्रिटिश का शासन हुआ करता था, ठीक है। ब्रिटिश का शासन हुआ करता था तो भारत के जो भी लोग हैं, ठीक है, ब्रिटिश के, के टाइम पे जिस तरीके से आर्ट की गई है, जिस तरीके से कला की गई है, उसी तरीके की कला इंडियन के लोगों भी किया करते थे, क्योंकि उनका शासन था तो वो अपना कुछ भी अलग से नहीं कर सकते। यूरोपियों का शासन था, साथ ही यथार्थवाद जो है, यथार्थवाद में जिस तरीके से काम किए गए, लाइक रियलिस्टिक काम किए गए, तो यूरोपीय के लोग जो है कि वैसे ही रियलिस्टिक काम करते थे, ब्रिटिश के लोग रियलिस्टिक काम करते थे और उसी का प्रभाव जो है इंडिया पे पड़ा है। इंडिया के लोग भी डर से, ब्रिटिश के डर से उनका शासन था क्योंकि, तो वो भी उसी तरीके से काम करते थे, उनके आर्ट को ही वो अच्छा मानते थे और उनको खुश करने के लिए उनके आर्ट की, ब्रिटिश की जो भी है आर्ट की, अंग्रेज़ों की वो तारीफ़ किया करते थे। लेकिन जब मॉडर्न पीरियड आया और बंगाल शैली आई, ठीक है, बंगाल शैली की शुरुआत किसने की है तो अवनींद्रनाथ टैगोर ने की है, है ना। उसी में वॉश टेक्निक और टेम्परा टेक्निक भी वही लेके आए हैं। तो जब ये बंगाल शैली आई तो इसमें जितने भी आर्टिस्ट रहे, ठीक है, इन्होंने फाइट किया, ठीक है, ब्रिटिश से आज़ादी दिलवाने के लिए कि लाइक कि वे लाइक कि जो चीज़ें चली आ रही है ब्रिटिश की, जिस तरीके से कला चली आ रही है उस तरीके से उन्होंने बनाना पसंद नहीं किया और वो चाहते थे कि वो अपना खुद का आर्ट फॉर्म लेके आए, अपनी खुद की संस्कृति जो है जो कहीं न खो चुकी थी उसको वापस से लेके आए। तो उन्होंने इसके लिए बहुत फाइट किया और इसी के लिए उन लोगों ने बहुत सारी पेंटिंग्स भी बनाई। नंदलाल बोस हो गए, अमृता शेरगिल हो गई, यामिनी राय हो गई, अवनींद्रनाथ टैगोर, गगनेंद्रनाथ टैगोर, इन लोगों ने बढ़ चढ़ कर मतलब इसमें पार्टिसिपेट किया और इसका विरोध किया और बहुत सारे आर्ट फॉर्म जो है इन्होंने बनाए, बहुत सारे इन्होंने कलाकृतियाँ की और लोगों को जागरूक किया। ठीक है, तो इसी को लेके ये पूरा चैप्टर है, पढ़ना है। इसमें बहुत सारी कुछ कुछ पेंटिंग्स है जो कि आपको पढ़नी है और कौन आर्टिस्ट ने क्या क्या योगदान दिया है उसके बारे में पढ़ना है, है ना। तो स्टार्ट करते हैं। कला और कलात्मक रचना पर हमेशा से सामाजिक, आर्थिक और भौतिक वातावरण का प्रभाव दिखाई देता है। ठीक है, उस समय भारत की स्वतंत्रता संग्राम, इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल का समय देश में भक्ति से भरा था, मतलब पूरे देश में भरा था कि सभी फ्रीडम के लिए फाइट कर रहे थे। जहां भारत के सभी नागरिक, नेता, कलाकार भारत की स्वतंत्रता संग्राम के लिए संघर्ष कर रहे थे। कौन-कौन संघर्ष कर रहे थे? तो नेता कर रहे थे, वहाँ के कलाकार कर रहे थे, वहाँ के नागरिक कर रहे थे। इस दौरान भारत की स्वतंत्रता संग्राम का आम जनता पर जबरदस्त प्रभाव पड़ा, जो कि वहाँ के आम लोग हैं उन पर प्रभाव पड़ा। 19वीं शताब्दी के अंत से लेके 20वीं शताब्दी के शुरुआत तक एक ऐसा समय आया जिसमें मौजूद लगभग सभी कलाकारों को प्रभावित किया और खासकर किसको प्रभावित किया है? तो बंगाल स्कूल के कलाकार को। ठीक है, उन्होंने भी स्वदेशी और राष्ट्रीय आंदोलन सेवा के रूप में अपने चित्रों के लिए भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के विषय के रूप में चुना। मतलब यहाँ पे कह रहा है कि जिन्होंने सब्जेक्ट चूज़ किया है चित्र बनाने के लिए, वो भारतीय स्वतंत्रता संग्राम को लेके उन्होंने सब्जेक्ट चूज़ किया और उसी पे काम किया। इसके अलावा कुछ राष्ट्रीय नेता जैसे महात्मा गांधी और जवाहरलाल नेहरू ने भी देशभक्ति की भावना को जगाने के लिए पारंपरिक भारत कला की मदद ली। इन राष्ट्रीय नेता ने इन कलाकारों की बढ़ती लोकप्रियता और ईमानदारी को काफ़ी हद तक समझा और उनका उत्साह बढ़ाया। बता दूं कि ये जो मैंने आप लोगों को पढ़ा रही है बुक्स में नहीं है और ये मैंने बहुत अच्छे से PDF बना के रखी है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में PDF एड है, यहाँ पे जो आपको हेडिंग दिख रही है contribution Indian artist in national freedom struggle, यही लिख के इसी के नीचे PDF मेंशन है। जाइए PDF डाउनलोड कीजिए और अच्छे से पढ़िए। PDF में हर चीज़ बहुत डिटेलिंग में उन सभी आर्टिस्ट के बारे में लिखा हुआ है जिन्होंने योगदान दिया। की बात करें कि अवनींद्रनाथ टैगोर ने और भी अलग-अलग आर्टिस्ट ने बहुत सारी पेंटिंग्स बनाई है, खासकर भारत माता की पेंटिंग्स बनाई है और इन सभी पेंटिंग ने वहाँ के नागरिक को जागरूक किया ताकि वो भी फाइट करे और वो भी समझे कि आ, क्या कहता है उनका जो संस्कृति है वो कहीं ना कहीं लुप्त हो रहा है और उन्हें बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेना चाहिए। तो वो सब पेंटिंग्स के बारे में मैंने इस PDF में मेंशन कर रखा है, आर्टिस्ट के बारे में मेंशन कर रखा है। तो फिर देर किस बात की, जाइए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में PDF मेंशन है, PDF को डाउनलोड कीजिए और ये पूरा आप सिलेबस पढ़िए। तो चलिए इस वीडियो में इतनी ही। आई होप वीडियो पसंद आई हो तो please like comment and share कीजिएगा। चैनल पर नए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखें। नमस्ते and thank you for watching.